हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल K.S.Dharmik Baatein में। आज की video में हम जानेंगे janmashtami 2023 में कब है, 6 या 7 सितंबर पूजा का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि, पारण का समय और रोहिणी नक्षत्र का समय। हिंदू पंचांग के अनुसार भाद्र माह में कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को krishna janmashtami मनाई जाती है। भगवान श्री कृष्ण के जन्मोत्सव के रूप में यह पर्व देश भर में हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। कृष्ण जन्मोत्सव के दिन लोग व्रत करते हैं और रात में 12 बजे कान्हा के जन्म के बाद उनकी पूजा करके व्रत का पालन करते हैं। इस दिन भगवान श्री कृष्ण के बाल गोपाल स्वरूप की पूजा की जाती है। ऐसी मान्यता है कि इस व्रत को करने से भगवान श्री कृष्ण सभी मुरादें शीघ्र पूर्ण कर देते हैं। वही महिलाएं संतान प्राप्ति की कामना के साथ यह व्रत करती है। krishna janmashtami के दिन लड्डू गोपाल को प्रसन्न करने के लिए कई तरह के पकवान अर्पित किए जाते हैं, उन्हें झूला झुलाया जाता है। ऐसे में चलिए जानते हैं साल 2023 में krishna janmashtami कब है। भाद्रपद माह के krishna janmashtami तिथि 6 सितंबर 2023 को दोपहर तीन बजकर सैंतीस मिनट पर शुरू हो रही है। अष्टमी तिथि का समापन 7 सितंबर 2023 को शाम चार बजकर चौदह मिनट पर होगा। पुराणों के अनुसार श्री कृष्ण का जन्म रात्रि 12 बजे रोहिणी नक्षत्र में हुआ था। इस मान्यता के अनुसार गृहस्थ जीवन वाले 6 सितंबर को जन्मोत्सव मनाएंगे। इस दिन रोहिणी नक्षत्र का संयोग भी बन रहा है। वहीं वैष्णव संप्रदाय में श्री कृष्ण का पूजा का अलग विधान है। ऐसे में वैष्णव संप्रदाय में 7 सितंबर को Janmashtami का उत्सव मनाया जाएगा। रोहिणी नक्षत्र शुरू 6 सितंबर 2023 को सुबह नौ बजकर बीस मिनट पर। रोहिणी नक्षत्र समाप्त 7 सितंबर 2023 सुबह दस बजकर पच्चीस मिनट पर। श्री कृष्ण पूजा का समय 7 सितंबर 2023 को मध्य रात्रि बारह बजकर दो मिनट से मध्य रात्रि बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक। पूजा की कुल अवधि छियालीस मिनट। पारण व्रत पारण का समय 7 सितंबर 2023 में सुबह छह बजकर नौ मिनट पर। krishna janmashtami पूजा विधि। krishna janmashtami के दिन प्रातः स्नान आदि से निवृत्त होकर सभी देवताओं को नमस्कार करें और व्रत का संकल्प ले। श्री कृष्ण का जन्म रात 12 बजे हुआ था। ऐसे में रात 12 बजे से पहले पूजन स्थान पर बैठ जाए और तैयारियां पूरी कर। भगवान श्री कृष्ण को दूध और गंगा जल से स्नान कराए और नए वस्त्र पहनाए। इसके बाद उन्हें मोरपंख, बांसुरी, मुकुट, चंदन, वैजयंती माला, तुलसी दल आदि से सजाए। साथ ही लड्डू गोपाल को फल, फूल, मखाने, मिश्री का भोग, मिठाई, मेवे आदि अर्पित करें। भगवान श्री कृष्ण के समक्ष धूप दीप जलाए, श्री कृष्ण के बाल स्वरूप की आरती उतारे और प्रसाद बांटे। ध्यान रहे कि Janmashtami व्रत रात्रि 12 बजे के बाद ही खोला जाता है। आपको यह भी बता दें कि इस व्रत में अनाज का उपयोग नहीं किया जाता है। ऐसे में फलाहार के रूप में कट्टू के आटे की पकौड़ी, मावे की बर्फी और सिंघाड़े के आटे का हलवा बनाया जाता है।